हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Nani ka garden में स्वागत है। तो देखिए, ये मेरा coleus का पौधा है। आज हम इसी पौधे के बारे में बात करेंगे। coleus का पौधा देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और जो इसकी पत्तियाँ होती हैं वह देखने में बहुत ही सुंदर दिखती हैं। और इस पौधे को अगर हम अपने गार्डन में लगा लेते हैं तो हमारा गार्डन बहुत सुंदर दिखता है, क्योंकि इसकी पत्तियों का कलर बहुत ही सुंदर लगता है। और दोस्तों, इस पौधे को हम छोटी से छोटी कटिंग से लगा सकते हैं और हमारी कटिंग आसानी से लग भी जाती है और हमारे काफ़ी सारे प्लांट हम तैयार कर सकते हैं। और दोस्तों, इस पौधे को हम जितनी ज़्यादा कटिंग करेंगे यह पौधा उतना ही हमारा घना होता जाता है। अगर हम इसको एक जगह से कटिंग करते हैं तो इसमें तीन चार न्यू ब्रांचेस निकलती है और हमारा पौधा बहुत ही घना होता जाता है। अब हम बात करते हैं इस पौधे के लिए मिट्टी की। तो इस पौधे की मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए, जिसमें पानी रुके ना। और अब हम बात करते हैं इस पौधे के लिए सनलाइट की। तो इस पौधे को जो हमारी सुबह की धूप होती है और जो शाम की धूप होती है वह इस पौधे को मिल जाए तो ये और भी अच्छी ग्रोथ करता है। लेकिन जो दिन की हमारी तेज़ धूप होती है तो उससे यह पौधा परेशान हो जाता है और जो इसकी पत्तियों का कलर होता है वह भी फेड हो जाता है। तो इस पौधे को हमें दिन की धूप से बचाना है और जो हमारी सुबह और शाम की धूप है वह हमें इस पौधे को दिखानी है, एक डेढ़ घंटे की सुबह और एक डेढ़ घंटे की शाम को। और अब हम बात करते हैं इस पौधे के लिए वाटर की। तो इस पौधे को और वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इस पौधे को तभी पानी डालना चाहिए जब इसकी मिट्टी सूखी हो। इस पौधे की मिट्टी में नमी बनी रहनी चाहिए। इस पौधे की मिट्टी सोगी हमें नहीं बनानी है, तो इसमें तभी पानी डालो जब इसकी मिट्टी सूखी हो। और दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसमें फर्टिलाइज़र की। तो मैं इसके अंदर जो हम प्याज के छिलकों से और जो केलों के छिलकों से फर्टिलाइज़र बनाते हैं वह मैं इसके अंदर डालती हूँ।
महीने में एक बार, जिससे इस इस पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होती है और हमारा पौधा देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.